हेलो फ्रेंड, मैं vikas स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल हेल्पिंग हैंड फॉरएवर पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Jaypee infratech का जो इंसॉल्वेंसी का प्रोसेस चल रहा है और लगभग चार साल हो गए हैं, सन 2017 से ये इंसॉल्वेंसी का केस चल रहा है और अभी तक जो है इस पर कोई भी जो है निपटारा नहीं हुआ है इसका। तो यहाँ पर अब जो कल है, जैसे कि आपने DHFL में देखा कि DHFL में जो प्रमोटर्स थे, इनके पहले के जो प्रमोटर्स थे, उन्होंने जो है सेटलमेंट ऑप्शन यहाँ पर रखा था अपना कि वो 100% प्रिंसिपल अमाउंट देने तैयार हैं। सेम उसी तर्ज पर अब जो है Jaypee infratech के promoter हैं वो भी प्रिंसिपल सेटलमेंट करने के लिए तैयार हैं, जो प्रिंसिपल अमाउंट है उस पर सेटलमेंट करने के लिए एप्लीकेशन दी है। तो यहाँ पर मनोज गौर जो कि एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं जेपी एसोसिएट के और जेपी एसोसिएट promoter हैं Jaypee infratech की, promoter थी जो कि बैंकरप्ट हो गई है Jaypee infratech उसकी। अब यहाँ पर इन्होंने ऑफर दिया है कि जो भी फाइनेंशियल क्रेडिटर हैं उनका वो टेन थाउजेंड करोड़ जो होता है वो इन फुल देने तैयार हैं। मगर अब यहाँ पर एक चीज़ क्या फंस रही है कि जो बीस हज़ार होम बायर्स हैं वो लगभग पच्चीस पचपन परसेंट जो है डेट कैरी करते हैं, किसका, Jaypee infratech का। तो इन बायर्स को ही अब जो है फाइनेंशियल क्रेडिटर्स की जो है पदवी दे दी गई है, यानी कि उन्हें ही फाइनेंशियल क्रेडिटर बना दिया गया है Jaypee infratech का। तो अब जो ये होम बायर्स हैं ये वापस जो है उसी कंपनी को कम नहीं, उसी उन्हीं प्रमोटर्स को ये कंपनी दोबारा चलाने नहीं देंगे जिनकी वजह से इन्होंने इतनी मुसीबत झेली और अभी तक जो है इन्हें किसी भी तरह का पोजीशन या रेजोल्यूशन नहीं मिला है। तो अब दोबारा वो उन्हीं प्रमोटर्स को कंपनी सौंप कर ये हो सकता है वो दोबारा फंस जाएं और फिर उन्हें और देरी झेलनी पड़े इसके लिए जो है निपटारा होने में। इसीलिए जो कि lenders थे उन्होंने जो प्ली डाली थी, यानी कि जो एप्लीकेशन की थी जेपी एसोसिएट के प्रमोटर्स ने, सॉरी हाँ जेपी एसोसिएट ने, या फिर कहें कि Jaypee infratech के प्रमोटर्स ने, उसको यहाँ पर लेंडर ने डिसमिस कर दिया है। जी हाँ, और अब जो है, और यहाँ पर इन्होंने तो डिसमिस किया ही है लेंडर ने, मगर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का भी सीधा सीधा आदेश है कि यहाँ पर सिर्फ अब दो ही पार्टी जो है इस रेजोल्यूशन में पार्ट ले सकती हैं। पहली पार्टी है सुरक्षा असेट रिकंस्ट्रक्शन और दूसरी पार्टी है NBCC India. जी हाँ, अब यही दो कंपनी बिडिंग करेंगी और इन्हीं कंपनी की बिडिंग को अप्रूवल देंगे लेंडर। इनमें से जिस भी बिडिंग को अप्रूवल मिल जाएगा, जिसकी भी बिडिंग को अप्रूवल मिल जाएगा, उसको जो है यहाँ पर ये रेजोल्यूशन प्लान उसका मानकर कंपनी की जो है insolvency process पूरी की जाएगी। तो यहाँ पर किसी भी तरीके से अब जो है प्रमोटर्स का इस प्रोसेस में आना बनता ही नहीं है, जिसके लिए काफ़ी देर हो गई है, क्योंकि यहाँ पर सीधे सीधे अब कंपनी के पास जो है सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि सिर्फ अब जो बिडिंग प्रोसेस कंप्लीट की जाएगी वो इन दो कंपनियों के द्वारा ही, जिनका मैंने अभी आपको नाम लिया NBCC and Suraksha asset reconstruction, इनको ही दी जाएगी। तो चलिए जब देखते हैं कि ये जो अपना प्लान लाते हैं और इसमें से किसे अप्रूवल देते हैं lenders, तो इसके बारे में जो भी अपडेट आएगा डेफिनेटली मैं आपको बता दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.